Welcome to zero Se Genius Tak। आज के एक और नए स्पेशल वीडियो क्विज टेस्ट में आपसे पूछे जाएंगे बिल्कुल पुलिस एग्जाम क्वेश्चन पेपर जैसा GK जीएस के 20 से सवालों को। ध्यान रहे आपको इन 20 से सवालों में कम से कम 8 का सही जवाब अवश्य देना है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला सवाल है, विटामिन बी की कमी से कौन सी बीमारी होती है? आपको जवाब सोचने के लिए मिलेंगे 5 सेकंड का समय, जो शुरू होते हैं अब। सही आंसर हो जाएगा option number C, beri beri. Question number 2 है, जो हाल ही के एग्जाम में पूछा है, भारत और पाकिस्तान के बीच शिमला समझौता कब हुआ था? शिमला समझौता कब हुआ था? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जुलाई 1972 को। क्वेश्चन नंबर 3 है, पुलिस का सबसे महत्वपूर्ण कार्य क्या है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जनता की सुरक्षा। क्वेश्चन नंबर 4, भारत का प्रधानमंत्री बनने के लिए न्यूनतम आयु क्या होना चाहिए? भारत का प्रधानमंत्री बनने के लिए न्यूनतम आयु क्या है? राष्ट्रपति का एज तो आपको पता है, राष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम आयु 35 वर्ष होना चाहिए, किंतु भारत के प्रधानमंत्री बनने के लिए न्यूनतम आयु 25 वर्ष होनी चाहिए। आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, 25 वर्ष। क्वेश्चन नंबर 5, नागार्जुन सागर परियोजना किस नदी पर बनी है? नागार्जुन सागर परियोजना किस नदी पर बनी है? यह भी प्रश्न हाल ही के एग्जाम में आया था, इंपॉर्टेंट है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कृष्णा नदी। क्वेश्चन नंबर 6 है, पूना पैक्ट भीमराव अंबेडकर और महात्मा गांधी के बीच कब हुआ था? यह भी प्रश्न 2 जनवरी के एग्जाम में आया था। पूना पैक्ट भीमराव अंबेडकर और महात्मा गांधी के बीच कब हुआ था? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, 24 सितंबर 1932 को। क्वेश्चन नंबर 7, पानीपत का द्वितीय युद्ध कब लड़ा गया? प्रथम तो आपको पता है 1526 ईस्वी में। सवाल है, पानीपत का द्वितीय युद्ध कब लड़ा गया? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, नवंबर 1556 ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर 8, महाराष्ट्र के संगीत रंगमंच का प्रसिद्ध लोक रूप कौन सा है? ये भी सवाल हाल ही के एग्जाम में आया था, यानी कि वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, आप अंत तक जरूर देखिए। सही आंसर हो जाएगा option number B, Lavani Maharashtra से संबंधित है। लावनी महाराष्ट्र से संबंधित है। आगे सवाल है, आईपीएल 2020 की विजेता टीम कौन है? आईपीएल 2020 की विजेता टीम कौन है? विनर कौन है आईपीएल 2020 के? आंसर हो जाएगा option number A, Mumbai Indians. Question number ten, निम्न में से कौन सी महिला किसी राज्य की पहली राज्यपाल थी? निम्न में से कौन सी महिला किसी राज्य की पहली राज्यपाल थी? आंसर हो जाएगा option number C, Sarojini Naidu, Uttar Pradesh की। और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे हैं तो आप अपने फ़ोन के इंटरफेस के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाकर नोटिफिकेशन को ऑल कर दीजिए, क्योंकि ये चैनल आपके सिलेबस पे वर्क करता है। धन्यवाद। आगे सवाल है, कांग्रेस के गला सॉरी कांग्रेस के गरम दल एवं नरम दल यानी कि सूरत विभाजन कब हुआ था? सूरत विभाजन में कांग्रेस दो गुटों में बट गया था, गरम दल और नरम दल। तो क्वेश्चन क्या है जी? कांग्रेस के गरम दल एवं नरम दल यानी कि सूरत विभाजन कब हुआ था? यह भी प्रश्न हाल ही के एग्जाम में आया था। हम इसलिए आपको बताते हैं ताकि आपको लगे कि ये सवाल बहुत इंपॉर्टेंट होता है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 1907 ईस्वी में हुआ था कांग्रेस के सूरत विभाजन। क्वेश्चन नंबर बारह, भारतीय दंड संहिता की कौन सी धारा आत्महत्या के प्रयास से संबंधित है? कौन सी धारा आईपीसी की कौन सी धारा आत्महत्या के प्रयास से संबंधित है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, धारा 309 आत्महत्या के प्रयास से संबंधित है। आगे सवाल है, हत्या के एक मामले की सुनवाई कहाँ होती है? बहुत अच्छे सवाल हैं, पुलिस बनना है तो आपको पता होना चाहिए। हत्या के एक मामले की सुनवाई कहाँ होती है? हत्या के एक मामले की सुनवाई कहाँ होती है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जिला एवं सत्र न्यायालय में। क्वेश्चन नंबर चौदह है, बिना दुर्ग के एकमात्र सिंधु नगर कौन सा था? बिना दुर्ग के एकमात्र सिंधु नगर कौन सा था? दुर्ग मतलब किला। सही आंसर हो जाएगा option number A Chanhudaro. Question number पंद्रह, भारतीय संविधान के अनुसार निम्न में से कौन सा मूल अधिकार नहीं है? शिक्षा का अधिकार, सूचना का अधिकार, भाषण का अधिकार, जीवन का अधिकार। सवाल क्या है जी? भारतीय संविधान के अनुसार निम्न में से कौन सा मूल अधिकार नहीं है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सूचना का अधिकार। आरटीआई 2005 में लागू हुआ था। आगे सवाल है, तेरह फरवरी को इनमें से किसकी जन्मतिथि पर राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है? तेरह फरवरी को इनमें से किसकी जन्मतिथि पर राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है? सही आंसर हो जाएगा option number A Sarojini Naidu. Question number सत्रह, किस राज्य में भारत की पहली, बहुत अच्छे सवाल हैं, इंपॉर्टेंट भी है, आपसे पूछेगा भी, किस राज्य में भारत की पहली इंटरसिटी इलेक्ट्रिक बस सेवा शुरू हुई है? भारत की पहली इंटरसिटी इलेक्ट्रिक बस किस राज्य में शुरू हुई है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी महाराष्ट्र में। क्वेश्चन नंबर अठारह, पार्थ किसका पर्यायवाची शब्द है? पार्थ महाभारत में किसे कहा जाता था? सुनो पार्थ। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी अर्जुन को। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, भारतीय दंड संहिता की धारा 124 ए निम्न में से किससे संबंधित है? धारा 124 ए निम्न में से किससे संबंधित है? बहुत तगड़ा है, ऐसा काम नहीं करना चाहिए। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए राजद्रोह केस से संबंधित है, धारा 124 ए। आगे सवाल है, काजीरंगा नेशनल पार्क भारत के किस राज्य में स्थित है? ये प्रश्न पिछले पुलिस वीडियो के क्यू फॉर यू में पूछे गए थे और आप लोगों ने बहुत अच्छा रिस्पांस दिए थे। आप सभी को कमेंट करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी असम में स्थित है। आपके लिए एक सवाल है, राष्ट्रीय विकास परिषद की अध्यक्षता कौन करते हैं? यदि आप राइट आंसर बता सकते हैं तो सिंपली आपको कमेंट बॉक्स में जाना होगा, वहां पे लिखना होगा क्यू फॉर यू और इसके राइट आंसर। वीडियो पसंद आया तो लाइक करके आप अपने मित्रजनों में शेयर एक बार जरूर कर दिया करिए। और आपने पिछले पार्ट को नहीं देखे तो यहाँ पे क्लिक करके देख लीजिए, क्योंकि हमारे वीडियो के सभी प्रश्न बहुत ही इम्पोर्टेंट होते हैं। बाकी आप coaching, school, tuition, self study जो भी करते हैं करिए, साथ में हमारे वीडियो को रेगुलर देखिए। हमारे वीडियो से आपके एग्जाम में निश्चित रूप से सवाल पूछे जाएंगे। तो मिलता हूँ फिर अगले वीडियो में, अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।